सो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आ, बात करेंगे एक Glitch Text Effect के बारे में, जिसको कि हम After Effects में क्रिएट करेंगे और उसके लिए हमको कोई एडिशनल प्लगइन्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। सो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कंपोजिशन यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे मैं बोलता हूँ Glitch Effect. सो ये कंपोजिशन हमने स्टार्ट कर लिया है। उसके बाद में एक और न्यू कंपोजिशन स्टार्ट कर लेते हैं। उसका नाम मैं दे देता हूँ जैसे टेक्स्ट वन। सो टेक्स्ट वन में हम क्या करेगा, हम अपना टेक्स्ट जो है यहाँ पे टाइप कर लेते हैं, जो भी हमारा टेक्स्ट है। लाइक मैं टाइप करता हूँ क्रिएटिव। सो इस टेक्स्ट को आपको जो है आ, अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अलाइन कर लेना है। मैं ज़्यादा कुछ टेक्स्ट में अलाइनमेंट के ऊपर कुछ नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैं इसको रैंडम रख ले रहा हूँ कहीं पे भी। तो आपको जो भी अलाइनमेंट वगैरह है आप अलाइनमेंट में जाके कर सकते हैं, जैसे प्रीमियर प्रो में करते हैं वैसे सेम After Effects में भी है। सो उसको इसका पे हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो दूसरा क्या करना है कि हमको जिस टेक्स्ट के साथ में भी इसको ग्लिच करना है उसको यहाँ पे हम आ, टाइप कर लेते हैं। सो देखिए हमारा टेक्स्ट टू है, टेक्स्ट टू को सिलेक्ट करेंगे और अपना जो है टेक्स्ट टू लेंगे और यहाँ पे लिखते हैं रेंचर। ठीक है, तो दोनों टेक्स्ट हमारे पास आ गए हैं। दोनों का कलर चेंज कर लेते हैं। एक का कलर मैंने आ, रखा हुआ है ये वाला, दूसरे का कलर मैं कुछ और चेंज कर देता हूँ, लाइक रेड कर देते हैं कुछ इस टाइप से, ताकि हम दोनों कलर्स में डिफरेंस भी आ, साथ के साथ देख पाएंगे। ठीक है, सो ये टेक्स्ट तो हमारा रेडी हो गया है। अब हम क्या करते हैं, अब हम चलते हैं अपने मेन प्रोजेक्ट के ऊपर में और प्रोजेक्ट पे जा करके हम जो है दोनों को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। तो देखिए ये पहला आ गया है, रेंचर है और ये जो है क्रिएटिव है। तो हम क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से रख लेते हैं। तो जो सेकंड जो टेक्स्ट है उसको जो है हम यहाँ से हाइड कर देंगे और हाइड करने के बाद में हम क्या करते हैं कि हम चलते हैं अपने इफेक्ट्स में और यहाँ पे एक इफेक्ट सर्च करते हैं, इसका नाम है कार्ड वाइप। ठीक है, कार्ड वाइप को फर्स्ट वाली क्लिप के ऊपर जो आपका प्राइमरी क्लिप है उसके ऊपर लाके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे आपको इफेक्ट दिखना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें कुछ चेंजेस करते हैं। चेंजेस करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, बैक लेयर पे जाएंगे और इसको बैक लेयर को टेक्स्ट वन कर देते हैं, जो कि हमारा सेकंड टेक्स्ट है रेंचर। सो अब आप क्या करेंगे, आप देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से काम करेगा। सो बट ये भी पूरा एनिमेटेड नहीं है। इसको एनिमेट करने के लिए क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम जो है ट्रांजिशन कंप्लीशन को क्लिक करेंगे। बिगिनिंग में अपने जो है इंडिकेटर को ले आते हैं और यहाँ पे की फ्रेम जनरेट करेंगे और इसको हम जो कर देते हैं जीरो। और उसके बाद में जितनी देर की हमको ट्रांजिशन चाहिए, लाइक हमको फोर सेकेंड्स चाहिए, तो फोर सेकेंड्स पे जाने के बाद में हम इसको कर देते हैं हंड्रेड परसेंट। सो अब देखेंगे आप, सो आपको जो है ट्रांजिशन कुछ इस तरीके से नजर आएगी।
सो, देखिए ये आपकी ट्रांजिशन है। अब ये जो है बेसिक ट्रांजिशन है, इसमें कुछ और चेंज करेंगे ताकि थोड़ी अट्रैक्टिव और लगे। सो देखिए यहाँ पे हमने टेक्स्ट यहाँ पे अलाइन कर दिया है। उसके बाद में आपका आता है रोज़, कि अगर आपको रोज़ बढ़ानी है कि कितनी रोज़ करनी है, तो मैं लाइक इसमें ट्वेंटी रोज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको दिखेगा डिफरेंस कि रोज़ जब चेंज होती है तो वहाँ पे इंक्रीज होते जाएंगे। कॉलम्स भी आप अपने अकॉर्डिंग डिक्रीज इंक्रीज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थर्टी रख लेता हूँ ताकि ज़्यादा मैसअप भी ना हो और ज़्यादा कुछ उसमें बेकार सा भी ना लगे। सो, ये सब करने के बाद में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, ये होता है आपका फ्लिप एक्सेस। आपको एक्सेस एक्स एक्स टाइप का एक्सेस चाहिए, ये देखिए ये एक्स टाइप है कुछ इस तरीके से, और आप वाई टाइप कर देंगे सो ये आपको कुछ इस तरीके से चेंज करेगा। सो, मैं एक्स टाइप ही रख लेता हूँ। ये आपकी पोजीशंस है, आप पोजीशंस को डिफाइन कर सकते हैं। ये आपकी डायरेक्शंस है, डायरेक्शन को डिफाइन कर सकते हैं कि आपका जो इफेक्ट है वो कैसे काम करे। तो मैं बाय डिफॉल्ट ही रख लेता हूँ, आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं इनमें से कोई भी डायरेक्शंस को। ये आपका रैंडमनेस है। सो अभी क्या हो रहा है कि आपका देखो लेफ्ट टू राइट जो है इफेक्ट काम कर रहा है। आप चाहें तो उसको रैंडमनेस में डाल सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे जा करके मैं इसको आ, बोलता हूँ कि जीरो पॉइंट फाइव, तो वो क्या करेगा कि ये जो ये देखिए जो बॉक्सेस हैं उनको रैंडम ऑर्डर में लेके आएगा, वो उसको एक फ्लो में लेके नहीं आएगा, ठीक है। सो ये ऐसे रैंडम उसमें लेके आएगा आपके जितने भी इफेक्ट्स हैं, देखिए फ्लो में लेके नहीं आएगा, कुछ इस तरीके से आपको ये दिखेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन और आता है पोजीशन जीटर का। सो उसको करने के लिए हम क्या करेंगे, जीटर यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे बिगिनिंग में की फ्रेम ऐड कर लेते हैं। बिगिनिंग में की फ्रेम में हम क्या करेंगे, अपना एक्स जीटर, वाई जीटर और जेड जीटर को बाय डिफॉल्ट रखते हैं और चार सेकंड बाद में जा कर के भी एक की फ्रेम ऐड कर देते हैं यहाँ पे तीनों पे। तो उसको ऐड की फ्रेम ऐड करने के लिए हम जो इसको थोड़ा एक्सपेंड कर लेते हैं और एक्सपेंड करके हम जो है अपने की फ्रेम्स पे चलते हैं जहाँ पे हमने जीटर को रखा हुआ है। सो ये देखिए ये जीटर हमारा आ गया है। सो यहाँ पे हम क्या करते हैं, तीनों पे एक एक की फ्रेम और ऐड कर देते हैं कुछ इस तरीके से। अब क्या करना है, हमको मिडल में जाकर के इसके जीटर को चेंज कर देना है। तो जीटर आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लीजिएगा। मैं जैसे यहाँ पे मैंने 1.5 रख दिया है। सो आप देखेंगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो डिस्प्लेस हो जाएगा। सो इसको भी आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी रखना चाहें रख सकते हैं। मैं 2.0 कर देता हूँ क्योंकि मैंने उसको चेक किया है 2.0 पे मेरे अकॉर्डिंग वो काम कर रहा था। इसको मैं थोड़ा सा सिक्स सेवन तक कर देता हूँ। सो देखिए ये जीटर कुछ इस तरीके से आपके बीच में थोड़ा सा डिस्प्लेस हो जाएगा। सो अब ये है आपका प्रोजेक्ट जो है फाइनली रेडी है। तो इसको चेक कर लेते हैं एक बार प्ले करके कि ये कैसे काम कर रहा है।
ड्यूरेशन आप चाहें अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। ये कुछ इस तरीके से आपके लिए आ, काम करेगा। ठीक है, बड़ा बेसिक सा एनिमेशन है, ज़्यादा कुछ उसमें आपको यूज करने की ज़रूरत नहीं होती, बहुत सारे मल्टीपल टूल्स भी यूज करने की ज़रूरत नहीं होती। जस्ट बेसिक थिंग्स को आप एडिट करके आप ये जो है एनिमेशन जो है क्रिएट कर सकते हैं। देखिए कुछ इस टाइप से। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगेगा तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा वीडियो को।